हेलो बच्चों, आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में। हम पढ़ रहे हैं मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट में जो स्पेशल टाइप की इन्फ्लोरिसेंस होती है वो, ठीक है। तो स्पेशल टाइप की इन्फ्लोरिसेंस जो एक्चुअल में होती है तीन तरह की होती है, Cyathium, Verticillaster और Hypanthodium. ये वाली जो Cyathium है, इन ये जो स्पेशल टाइप की इन्फ्लोरिसेंस है ये थोड़ी सी उनसे अलग है और इन पे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, ठीक है। तो बच्चों को कन्फ्यूज़न रहती है, आधा कहीं से पढ़ते हैं आधा कहीं से पढ़ते हैं। तो जैसे हमारे रेसिम जो इन्फ्लोरिसेंस होती है एक बार हम कवर कर लेते हैं। इन्फ्लोरिसेंस एक्चुअली फ्लावर्स का अरेंजमेंट होता है, दो तरह की होती है, रेसिमोस और साइमोस। रेसिमोस जो होती है उसमें मेन एक्सिस जो होता है वो टर्मिनेट नहीं होता फ्लावर में, मतलब कंटिन्यू ग्रो करता है। तो इस केस में क्या होता है कि आप वीडियो में जाके देख लेना कि उसमें जो फ्लावर्स होते हैं एक बार मेन स्टेम से नीचे से ग्रो करते रहते हैं, ऊपर तक ग्रो करते जाते हैं, लेकिन उन फ्लावर्स का लेवल एक जैसा नहीं होता। लेकिन कंपाउंड रेसिम में क्या होता है, उनका वही एक इन्फ्लोरिसेंस जो रेसिम इन्फ्लोरिसेंस होती है वो एक मेन पेडंकल पे दो बार बार रिपीट होती है। स्पाइक होता है जिसमें सेसाइल फ्लावर होते हैं, कैटकिन होता है जिसमें, ये सारी डिटेल आपको अलग से एक वीडियो में मिल जाएगी, ठीक है। अब हम करते हैं जो हमारे Cyathium है, ये एक्चुअली ये क्या है, कंपाउंड इन्फ्लोरिसेंस है, ठीक है, लेकिन एक सिंगल फ्लावर की तरह दिखती है, जैसा ये हमारा सिंगल फ्लावर आपको दिख रहा है, है ना। तो जिसमें एक्सिस जो होता है टर्मिनेट हो जाता है फीमेल फ्लावर में, मतलब फीमेल फ्लावर कहाँ है, मिडल जो वाला है, मिडल वाला वो फीमेल फ्लावर है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे मेल फ्लावर्स हैं। ये वाले जो दिख रहे हैं आपको ये मेल फ्लावर्स हैं। यहाँ पे क्या है, जो फ्लावर होता है फीमेल फ्लावर जो होता है सिंगल होता है, ट्राइकार्पेलरी होता है, सिनकार्पस होता है, गाइनोशियम होता है। इतनी लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आपसे पूछेंगे तो वो ये पूछेंगे Cyathium में Hypanthodium में क्या सिमिलरिटी है, ठीक है, या इस तरह की इन्फ्लोरेसेंस होती है इसमें आ, क्या स्पेशलिटी है, ठीक है। तो ये जो चीज़ मुश्किल है उसको एक बार के लिए इग्नोर करो, ताकि आप बार बार रिपीट करोगे तो आपको ये चीज़ें भी आसान लगने लगेंगी। ट्राइकार्पेल क्या होता है, सिनकार्पस क्या होता है। जो मेल फ्लावर्स हैं, ठीक है, सिंगल स्टॉक्ड स्टेमन से बने होते हैं, एक्सिल होता है, स्केली ब्रैक्ट्स में होता है, ठीक है। अब जो इनफ्लोरिसेंस होती है वो एक कप शेप्ड इन्वॉल्कर में क्लोज्ड होती है। ये कप शेप्ड दिख रहा है आपको, इसमें क्लोज्ड रहती है। वैसे जो ये Cyathium होता है इसमें फाइव इन्वॉल्कर जो होते हैं या ब्रैक्टियोल्स आप जिसे कह सकते हो, इसमें कप लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, नेक्टर सिक्रेट करते हैं।
और, और क्या होता है, इन, इनकी Cyathium और Hypanthodium में होता है कि, अ, इनमें यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स अवेलेबल होते हैं। इतना याद कर लोगे, ठीक है। एक बार रिवाइज करते हैं। ये, ये कंपाउंड Inflorescence है, सिंगल फ्लावर प्रेजेंट होता है, मेन एक्सिस टर्मिनेट हो जाती है फीमेल फ्लावर में। ये वाला जो मेन एक्सिस है यहाँ पे फीमेल फ्लावर में ये टर्मिनेट हो गया। उसके बाद बहुत सारे मेल फ्लावर्स होते हैं, लेकिन ये ब्रैक्ट से कवर्ड होता है। ये वाली ब्रैक्ट क्या करती है, इसे कवर करके रखती है, जिसकी वजह से सिंगल फ्लावर अपीयर होता है। जो मेल फ्लावर्स होते हैं सिंगल होते हैं, स्टॉक्ड, सिंगल स्टॉक्ड स्टेमन होते हैं, ठीक है। जैसे यूफोर्बिया में, अ, एग्जाम्पल के तौर पे आप यूफोर्बिया इसको याद कर लो, ठीक है। अब क्या होता है, ये नेक्टर भी सिक्रेट करते हैं, ये एडिशनल आपकी नॉलेज में डाल लो। फिर उसके बाद आता है आपका Verticillaster. Verticillaster में क्या होता है, ये फैमिली लैबिएटी का करेक्टर है, इसमें बाईपेरस साइम होता है, ठीक है। लेकिन वो बाद में क्या हो जाता है, स्कॉर्पियोइड साइम हो जाता है। स्कॉर्पियोइड में क्या था हमारा कि जो एक मेन एक्सिस है उसमें इस तरह से है, फिर ये इस तरह से स्कॉर्पियोइड था ना ये वाला, अल्टरनेट फैशन में ग्रो करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, जो मेन एक्सिस है उससे पहले तो कौन सा ग्रो किया, बाईपेरस, मतलब एक टर्मिनेट हो गए, यहाँ से एक फ्लावर ने ग्रो किया, ठीक है। अब यहाँ पे ग्रो कर रहा है, अब इसके, अब इस तरह से ये पहले तो क्या था, बाईपेरस था, फिर ये क्या हो गया, स्कॉर्पियोइड साइम हो गया, ठीक है। अब ये क्या है, इस तरह की जो Inflorescence होती है वो ओसिमम में आपको दिखने, देखने को मिलेगी, समझ रहे हो। उसके बाद आप, आपको मिलेगा Hypanthodium. Hypanthodium और जो आपका ओ-, Cyathium था उसमें क्या थी कि वो दोनों नेक्टर सिक्रेट करते हैं, ठीक है। फीमेल फ्लावर्स भी इसी के अंदर प्रेजेंट होता है। Hypanthodium का मेन एक्सिस होता है कप शेप्ड रिसेप्टिकल बनाता है, ठीक है। Hypanthodium में क्या बनता है, कप शेप्ड रिसेप्टिकल। अब जो ये होता है क्लोज्ड होता है चारों तरफ से, उसमें क्या था, क्लोज्ड नहीं था बिल्कुल भी, वो, वो मेल और फीमेल फ्लावर ग्रो कर रहे थे, बाहर दिख रहे थे, लेकिन इसमें नहीं दिखेंगे Hypanthodium में। इसमें क्या होता है, चारों तरफ से ये ढका हुआ होता है, एक माइन्यूट ओपनिंग प्रेजेंट होती है जो इसके अपेक्स पे प्रेजेंट होती है, जिसे ओस्टियोल कहते हैं। ये मैं इसको बड़ा करके दिखा देती हूँ आपको। ये जो माइन्यूट ओपनिंग होती है, सिर्फ माइन्यूट सी ओपनिंग है, देखिए ओस्टियोल बोलते हैं इसको। चारों तरफ क्या है, फीमेल फ्लावर्स हैं, और यहाँ पे क्या है, मेल फ्लावर्स हैं। अब इसमें क्या, किस तरह से बताओगे, फ्लावर्स जो होते हैं उस कैविटी में डेवलप होते हैं, जो कप शेप्ड की होती है उसमें कैविटी में बंचेस में प्रेजेंट होते हैं। फ्लावर्स यूनिसेक्सुअल होते हैं, फीमेल फ्लावर्स जो बेस से प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मेल फ्लावर्स वो ओस्टियोल के पास प्रेजेंट होते हैं, समझ रहे हो। ये सारे क्या हैं, फीमेल फ्लावर्स। ओस्टियोल कहाँ है, ये वाला ओस्टियोल क्या होता है, माइन्यूट ओपनिंग, इसके पास क्या प्रोड्यूस होता है, मेल फ्लावर्स, ठीक है। जैसे इसका एग्जांपल आप ले सकते हो फीकस। तो ये थे हमारे स्पेशल टाइप की इन्फ्लोरेसेंस, और इस पे क्वेश्चन आ जाता है। वैसे आप ये सोच के मत चलो कि क्वेश्चन आएगा, लेकिन आपकी अंडरस्टैंडिंग इतनी होनी चाहिए कि अगर आपको कभी, अ, हिसाब किताब लगा के आंसर करना पड़े तो ज़रूर कर सकूँ, ठीक है। Thank you for watching Life Science Cafe. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, और जब भी आप वीडियो देखते हो तो उसको लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि लाइक किए हुए से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। बताइए कैसे? उसकी एक ट्रिक है, जो भी वीडियो आपने देखी होगी आपने लाइक किया होगा, दोबारा से जब आप देखोगे तो आपको रिकॉल करना पड़ेगा पहले कि इसमें क्या-क्या था, ठीक है। नहीं कर पाओगे कोई बात नहीं, दो बार देख लो, तीन बार देख लो, लेकिन आप खुद लिख के देखना ज़रूर कि किस तरह से क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, ठीक है। जब आप साइमोस और रेसिमोस याद करते हो तो उनकी पॉसिबिलिटीज़ देखना। Thank you for watching once again, like करना मत भूलना।